हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए Chicken Soup की ज़बरदस्त ये रेसिपी। बड़े बड़े होटलों में, रेस्टोरेंटों में खाते हैं और दिल करता है कि घर पे इस तरह कैसे बनेगा, तो उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी बनेगा और कहीं ज़्यादा हेल्दी होता है ये। माशाल्लाह अंडे के साथ बनाएंगे, लेकिन है ये Chicken Soup, लेकिन अंडे के साथ में इसे इंजॉय करेंगे। माशाल्लाह इसका टेस्ट ज़बरदस्त होगा और बहुत ही टेस्टी यम्मी बनेगा, वो भी घर पर। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आप बने रहें, निशा के साथ जुड़े रहें, वीडियो को फुल वॉच कीजिए, एक भी पार्ट मिस मत कीजिएगा, तभी आपकी रेसिपी बनेगी ज़बरदस्त। तो आज बाज़ार जैसा सूप बनाएंगे वो भी घर पर, तो चलते हैं देख लेते हैं कैसे बनता है। सबसे पहले हमें चाहिए चिकन। तो चिकन आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ मैंने 300 ग्राम लिया है। यहाँ मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। 1 टीस्पून लिया है मैंने सौंफ, 1 टीस्पून है धनिया, 1 टीस्पून है काली मिर्च और 2 लिए हैं मैंने साबुत मिर्चें, तो यानी कि लाल मिर्चें हैं साबुत सूखी, तो ये स्पाइसी मिर्चें हैं। अगर आपको और स्पाइसी खाना है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। इसका हमें फ़ाइन पाउडर बना लेना है और अपने चिकन में ऐड कर देना है। अब इसके अंदर डाल लेंगे 1/4 टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा। तो भुना कुटा ज़ीरा ही हमारा। और यहाँ पर आ जाता है थोड़ा सा फूड कलर, तो 1 से 2 पिंच डाल दें इसके अंदर फूड कलर, सिर्फ ये ऑप्शनल है कलर के लिए। अब यहाँ हाफ टी स्पून डाल देते हैं नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देते हैं, 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट है, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। दो, दोनों की क्वांटिटी यहाँ मैंने सेम ही रखी है लहसुन अदरक की। अब इन चीज़ों को हमें हाथ से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हम जैसे हाथ से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा डाल देंगे इसके अंदर कुकिंग ऑयल, 2 से 3 टेबल डाल दें इसमें कुकिंग ऑयल और इसे मिलाकर अच्छे से रख दें मैरिनेट के लिए, यानी कि आप इसके अंदर 20 से 25 मिनट भी रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप 1 घंटा इसे रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर दिया। मैं इसे छोड़ देती हूँ, कम से कम मैं इसे 15 से 20 मिनट से ज़्यादा ही छोड़ना है। तो देखिए यहाँ पर इतने आगे की तैयारी कर लेते हैं। जब तक हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका है तो इसमें डाल देंगे डायरेक्टली पैन के अंदर 2 टेबल डाला है मैंने रिफाइंड ऑयल और उसके अंदर डाल दिया चिकन। चिकन को अच्छे से भून लेंगे। तो चिकन की भुनाई हमें करनी है कम से कम 2 मिनट। तो 2 मिनट के बाद हमारा चिकन इस तरह हो गया। अब इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी इतना डालेंगे जितना हमें अपना 100% चिकन गलाना है। तो चिकन को हमें ज़्यादा से ज़्यादा ही गलाना है। तो मैंने यहाँ पर चिकन भूनने के बाद इसके अंदर पानी डाल दिया है आधा गिलास और इसको कवर करके यानी कि लीड लगा के रख देते हैं जब तक ये हमारा 100% कुक ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारा 100% कुक हो चुका है चिकन। अब इसे चला लेते हैं, देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा पानी भी बिल्कुल अब्सॉर्ब हो चुका है, बिल्कुल ड्राई हो गया है। बस यहाँ पर हमें अब पानी इसका जलाना नहीं है, इसे वापस से निकाल लेते हैं।
तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे बॉल में निकाल लिया। अब हम इसे मैशर से मैश करना है। तो हमें इसके रेशे अलग करने हैं। तो वीडियो अगर आपको मेरी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी वाला बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देखिए यहाँ पर हमारा चिकन सारा मैश हो चुका है। इस तरह बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा आपका Chicken Soup. यहाँ पे मैंने दो टेबल डाल दिया है फिर से कुकिंग ऑयल। यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की प्याज थी, मैंने उसको बारीक चॉप कर लिया है चॉपर में। तो इसको हल्का सोटा सोटा करेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ हमेशा हल्का सोटा सोटा करना है, यानी कि सॉफ्ट करना है हमें पर यहाँ पर अपनी प्याज को। जैसे हमारी प्याज सॉफ्ट हो जाएगी तो यहाँ पर आप कोई वेजिटेबल ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कोई वेजिटेबल ऐड नहीं करूँगी, सिर्फ यहाँ पर मैं हरी प्याज थी थोड़ी सी मैंने उसको कट कर लिया, वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। तो देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। तो इतनी ही चाहिए थी, हमें इससे ज़्यादा कुक नहीं करनी है। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ, जैसे मैंने आपको बताया हरी प्याज की छोट थोड़ी सी मैंने कट कर ली है पीछे की साइड और इसको डाल दिया है। अब यहाँ पर आप कोई वेजिटेबल ऐड करना चाहे तो जैसे मैंने आपको बताया आप कर सकते हैं। मैं यहाँ कोई वेजिटेबल ऐड नहीं कर रही हूँ। और मैश हुआ हुआ डाल देंगे अपना चिकन। तो चिकन यहाँ पर मैंने जैसे आपको बताया मैंने सिर्फ 300 ग्राम ही लिया था, तो मैं 300 ग्राम चिकन से बना रही हूँ, उसी के हिसाब से मैंने आपको सामान बताया है। तो देखिए यहाँ पर हमारा अच्छे से खाली से ऑलरेडी पका हुआ था, लेकिन हम इसे प्याज के साथ अच्छे से भूने, सिर्फ मैंने एक ही मिनट इसे भूना है। अब यहाँ डाल देंगे पानी। तो पानी हमें इतना डालना है, तो 300 ग्राम में इसमें दो से तीन गिलास पानी डाल सकते हैं आप, ढाई भी गिलास पानी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर एक गिलास पानी डाल देती हूँ, दूसरा गिलास भी डाल देती हूँ, फिर तीसरा गिलास थोड़ा देख के डालूँगी पानी। तो यहाँ दो गिलास पानी चला गया। तो मैं यहाँ पर मैंने देखना इतना पानी डाल दिया है। तो इसमें तीन गिलास पानी आप इसमें आराम से डाल सकते हैं चिकन के अंदर। तो देखिए यहाँ पर मुझे थोड़ा सा अभी यहाँ पे कम लग रहा है, तो यहाँ पर मैं आधा गिलास पानी और ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। तो यहाँ टोटल मैंने साढ़े तीन गिलास पानी डाल दिया। हम यहाँ डाल देंगे one table soya sauce, one table chilli sauce. तो यहाँ पर मैंने तीनों चीज़ें डाल दी। अब यहाँ पर डालना है हमें नमक। पहले इन चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में भी चिकन को मैरिनेट करते टाइम नमक डाल दिया था। तो फूड कलर डालने से देखिए कितना येलो येलो हो गया, तो ऐसा ही चाहिए था। अब यहाँ डाल देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें। मैं यहाँ वन टीस्पून नमक फिर से डाल रही हूँ। नमक हमने मैरिनेट करने रखा था चिकन, तब भी हमने यूज़ करा था। तो अब हम क्या करेंगे, इसे कवर कर देते हैं। इतना अपना घोल तैयार कर लेते हैं। तो कॉर्नफ्लोर ले लें आप यहाँ पर दो टेबल करीब, और कॉर्नफ्लोर को अच्छे से घोल लें। इसका घोल बनाकर रख लेंगे तैयार। तो अगर आपका चिकन ज़्यादा है तो आप कॉर्नफ्लोर ज़्यादा लें। यहाँ पर मैं दो टेबल ले लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक अंडा। तो मैंने कॉर्नफ्लोर का घोल अलग बनाया है, ये बोल में मैं अलग अंडा घोल रही हूँ। तो यहाँ पर हमने अंडे को एक अंडा ले लिया है। ये डालना ऑप्शनल है, खाली मैंने बाहर जैसे बड़े बड़े होटलों में रेस्टोरेंट मिलता है ना, तो बिल्कुल ऐसे ही मिलता है, तो वही टेस्ट लाना है तो अंडा घोलना पड़ेगा और इसमें डालना पड़ेगा, जब इसका ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर हमारा बॉयल आ चुका है।
अब यहाँ डाल देंगे हरा धनिया। तो मैंने खूब सारा हरा धनिया डाल दिया है, डंडी मैंने स्किप कर दिया, सिर्फ मैंने ओनली पत्ते पत्ते लिए हैं। तो पत्ते मैंने बिल्कुल कट कर लिए हैं, इसमें डाल दिया। और जो हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर का घोल बनाया था वो इसके अंदर थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और एक हाथ से चलाते जाएंगे, दूसरे हाथ से डालते जाएंगे। तो देखिए जैसे जैसे हमने डालेंगे उसके अंदर बॉईल आना चालू होगा, वैसे ही हमारा थोड़ा सा ये Chicken Soup थोड़ा थिक होने लगेगा। तो यहाँ पर अब जैसे हमारा चिकन थिक होने लगा तब हम इसके अंदर डालेंगे अपने अंडे का, जो हमने एक अंडा घोल के रखा है। अंडा डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। लेकिन बड़े-बड़े होटलों में जिस तरह मिलता है ना, बिल्कुल वैसे ही मिलता है। तो हम ठेलों पे या फिर कहीं खाते हैं तो माशाल्लाह टेस्ट में ज़बरदस्त होता है। तो वैसे ही टेस्ट लाने के लिए यहाँ पे मैं अंडा भी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने अंडा ऐड कर दिया है। तो मैंने एक अंडे को अच्छे से घोल लिया था और इसके अंदर ऐड कर दिया। अब यहाँ पर अच्छे से चला लेंगे और गैस का फ्लेम थोड़ा स्लो कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा Chicken Soup इस तरह बनकर तैयार हो चुका है। बिल्कुल वैसा ही टेस्ट होगा माशाल्लाह, गज़ब का। तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनने वाला है माशाल्लाह से, खाकर मज़ा आ जाएगा। बस इसके अंदर डालेंगे हम चाट मसाला और नींबू। तो नींबू आप अपने साथ अपने आगे रख के खाएं, क्योंकि बच्चे खाएंगे या नहीं खाएंगे। यहाँ पर मैं पूरे में नहीं मिला रही हूँ। अब निकाल लेते हैं इसको अब बॉयल के अंदर। तो देखिए यहाँ मैंने चिकन Chicken Soup वाली बॉल रख ली है। अब इसके अंदर निकाल रहे हैं। तो माशाल्लाह खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है। अब बहुत ही देखने में भी टेस्टी लग रहा है माशाल्लाह से। तो खाने में कितना ज़बरदस्त होगा। मैं इसे करूँगी अंडे के साथ गार्निश। तो देखिए मैंने गार्निश कर रही हूँ अंडे के साथ। तो देखिए मैंने अं-, अंदर भी अंडा डाला है इसकी ग्रेवी में और बाहर भी अंडा है। तो माशाल्लाह इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसे चाट मसाला डाल सकते हैं इसके ऊपर और नींबू निचोड़ सकते हैं और तब इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो माशाल्लाह गज़ब की लग रही है Chicken Soup की ये ज़बरदस्त रेसिपी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।